हेलो बच्चों, आज मैं आपको class 7 जिसका सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, इसकी worksheet नंबर 21 समझाऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 8 december 2020। ठीक है, इसका टॉपिक है हमारे पास आज का टॉपिक worksheet का क्या है, सिमेट्री, लीनियर। ठीक है, तो आज हम सिमेट्री के बारे में जानेंगे। सिमेट्री क्या होता है, देखो जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पर आपको कुछ फिगर्स दे रखी हैं और ये सारी फिगर्स मैंने डिवाइड कर रखी है, कर रखी है ना डिवाइड। आपको भी वही कह रहा है यहाँ पर students, fold given picture along with the given line, what are you observing? So write the number of above picture which can be folded in half such that left half and the right half match exactly. आपको पता है क्या करना है, ये जितनी भी फिगर्स है ना, इनको आपको क्या करना है, ये बना के जैसे एक पेपर पे आपने बनाया उसके बाद फोल्ड करके देखना है। कैसे फोल्ड करना है, जो ये लाइन है ना, इस लाइन से ही फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद जब आप खोलोगे ना तो आप देखोगे कि जो ये वाली शेप है और ये वाली शेप है बिल्कुल एक जैसी है और इक्वल है एकदम, मतलब लेफ्ट हाफ और राइट हाफ दोनों एक जैसे हैं। ठीक है, if a figure can be folded और divided into half so that two halves match exactly. अगर आपने फिगर को वो फोल्ड किया और उसके बाद जब आपने उसको खोला, ठीक है, और उसके दोनों साइड <coughs> सॉरी लेफ्ट साइड और राइट साइड वाला जो पोर्शन है बिल्कुल एकदम सेम है, तो इसका मतलब वो फिगर आपको पता है कौन सी फिगर है, वो फिगर आपके पास सिमेट्रिक फिगर। ठीक है, तो उसको जो आपने लाइन उसमें डाल के फोल्ड किया उसको हम बोलते हैं line of symmetry. The line along which it is fold folded is the line of symmetry of the figure. In the above picture which can be folded in two equal halves, dotted line represent line of symmetry. तो आप ऊपर की जितनी भी पिक्चर्स हैं उनको देखो, ठीक है, तो जो ये आपके पास लाइंस बनी हुई है, डॉटेड लाइंस है ये, ये सारी आपके पास क्या है, लाइन ऑफ सिमेट्री है। ठीक है, ये वाली नहीं है क्योंकि ये जो है आपके पास सेम नहीं है, ये दोनों फिगर लेफ्ट हाफ और राइट हाफ आपका सेम यहाँ पर नहीं है, नहीं है ना, इसका है सर्कल का। ठीक है, तो जिन भी फिगर को अगर आप कोई भी एक फिगर बनाओ और उसको दो पार्ट्स में डिवाइड करो, ठीक है, डिवाइड करने के बाद जो दोनों पार्ट्स हैं बिल्कुल सेम हो, एकदम सेम, तो हम उनको बोलते हैं सिमेट्रिक फिगर्स। ठीक है, और वो जिस जिस लाइन से आपने उन दो पार्ट्स को डिवाइड किया उस लाइन को हम क्या बोलते हैं, लाइन ऑफ सिमेट्री। ये आप किसी भी ऑब्जेक्ट में देख सकते हो। ठीक है, जैसे अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं, आपके सबके घर में लेमन होता है, नींबू होता है ना, आप उसको पता है क्या करो, नींबू को बिल्कुल इक्वली कट कर दो बीच में से। जब आप उसे बीच में से कट करोगे तो वो दो पार्ट्स में बट जाएगा, बट एक जाएगा ना। अब आप वो दोनों पार्ट्स देखो बिल्कुल सेम होंगे, लेकिन ये याद रखना आपने उसे बीच में से कट किया है, तो जब आप उसे बीच में से जो कट कर रहे थे ना, वो था आपका लाइन ऑफ सिमेट्री। और अब वो दो पार्ट्स में कट हो गया, उसका लेफ्ट हाफ और राइट हाफ दोनों एक जैसे हैं, तो वो है सिमेट्रिक फिगर।
ठीक है, उसी के साथ आपको पता है यहाँ पर ये भी कह रखा है, ये आप अपने इंग्लिश अल्फाबेट्स में भी देख सकते हो। जैसा कि कोई भी अल्फाबेट ले लो आप, जैसे इन्होंने ए और एच दे रखा है, अगर हम एच लें तो उसको मैं ऐसे कट कर देती हूँ, तो देखो ये वाली साइड और ये वाली साइड दोनों सेम है, तो ये है मेरी लाइन ऑफ सिमेट्री। पर ये कौन सी लाइन ऑफ सिमेट्री है? लाइन ऑफ सिमेट्री भी ना मेरे पास दो तरीके की होती है, एक वर्टिकल और एक हॉरिजॉन्टल। वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल होता क्या है, अब पहले वो समझ लेते हैं। तो वर्टिकल लाइन ऑफ सिमेट्री का मतलब है जो ऐसे होती है, और हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ सिमेट्री का मतलब क्या है? तो हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ सिमेट्री का मतलब है आपके पास जो ऐसे होती है। ठीक है, तो अगर आप अपना एच देखो ना तो ये वर्टिकली भी डिवाइड हो रहा है, और अगर इस एच को मैं हॉरिजॉन्टली काटूं तो ये हॉरिजॉन्टली भी सेम है। तो इसका मतलब एच के अंदर पता है दो लाइन ऑफ सिमेट्री है, वर्टिकल लाइन ऑफ सिमेट्री और हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ सिमेट्री। ठीक है, लेकिन अब जैसे आपको इन्होंने ए दे रखा है, अगर आप ए को डिवाइड करोगे तो सिर्फ आप वर्टिकली डिवाइड कर सकते हो, इसको हॉरिजॉन्टली डिवाइड नहीं कर सकते। करके देखिए एक बारी, चलो देखते हैं। देखो क्या ये दोनों फिगर सेम है? नहीं है, नहीं है ना ये दोनों सेम, तो ये नहीं है। लेकिन क्या ये दोनों फिगर सेम होंगी? बिल्कुल ये दोनों सेम है। तो ए के अंदर सिर्फ एक ही लाइन ऑफ सिमेट्री, और कौन सी लाइन ऑफ सिमेट्री है? वो वर्टिकल लाइन ऑफ सिमेट्री है। ठीक है, ऐसे ही आप कोई सा भी अल्फाबेट ले सकते हो, ओ ले लो, ओ में भी आपके पास दोनों लाइन ऑफ सिमेट्री होती है। ठीक है, एक्स ले लो, एक्स में भी दोनों लाइन ऑफ सिमेट्री होती है आपके पास। एक्स ऐसे भी काट सकते हो, ऐसे भी काट सकते हो, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों लाइन ऑफ सिमेट्री होती है। ठीक है, अगर मैं आपको एक अल्फाबेट बोलूं एफ, इसमें कौन सी लाइन ऑफ सिमेट्री होती है? एक बार इसको वर्टिकली कट करके देखते हैं। चलो, ये दोनों फिगर तो सेम नहीं है ना कट होने के बाद, तो वर्टिकली तो नहीं है इसके अंदर, हॉरिजॉन्टली देखते हैं। चलो, क्या अब ये दोनों फिगर सेम है, ऊपर और नीचे वाली? नहीं, अब भी नहीं है। तो इसका मतलब एफ के अंदर एक भी लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं होती है। ठीक है, तो आप ऐसे अल्फाबेट से प्रैक्टिस करके देखना लाइन ऑफ सिमेट्री की। उसी के साथ साथ एक एक्टिविटी आपको यहाँ पर दे रखी है जो आपको इंक से करनी है। ठीक है, एक पेपर को फोल्ड करना है, उसके बाद खोलना है, ठीक है, और उस पे एक पेपर के एक साइड पे, मतलब एक हाफ पे आपको एक इंक की कुछ ड्रॉप्स डालनी है। उसके बाद फिर दोबारा पेपर को प्रेस करना है अच्छे से, तो जब आप खोलोगे तो आप देखोगे कि उसमें it will make a symmetrical pattern, एक पैटर्न बन जाएगा इस तरीके का कुछ ऐसा, या आप बना करके देखना ये एक्टिविटी, तब आपको पता चलेगा कि कैसा पैटर्न बनेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे हमसे यहाँ कह रहे हैं lines of symmetry for regular polygon. Regular polygon कौन से पॉलीगन होते हैं? देखो पॉलीगन वो होते हैं जो आपके पास कुछ लाइनों से बने हो, ठीक है, दो से ज्यादा लाइनों से जो बने हुए होते हैं। जैसे अगर मैं बोलूँ तीन लाइन लाइनों से एक पॉलीगन बनाओ तो कौन सा है? ट्रायंगल। हाँ, एक और चीज इसमें है, ये सारे पॉलीगन क्लोज होने चाहिए, बंद होने चाहिए।
ठीक है, तो रेगुलर पॉलीगन वो पॉलीगन होते हैं जो लाइनों से बने होते हैं, क्लोज्ड होते हैं, ठीक है, और उनके जो साइड्स और एंगल्स होते हैं ना वो इक्वल होती है। जैसे मैं आपको बोलूं स्क्वायर आप कह सकते हो, फोर साइडेड पॉलीगन है ये हमारे पास, ठीक है, और इसकी चारों साइड्स इक्वल होती है। कहने के लिए रेक्टेंगल भी हमारा फोर साइडेड पॉलीगन है, ऐसा नहीं है कि रेक्टेंगल हमारा फोर साइडेड पॉलीगन नहीं है, लेकिन इसकी सारी साइड्स इक्वल नहीं होती है, तो इसको मैं रेगुलर पॉलीगन नहीं बोल सकती। उसी तरीके से आप ट्रायंगल ले लो, इक्विलेटरल ट्रायंगल जो होता है, तीन ट्रायंगल होते हैं ना, आइसोसेलेस, इक्विलेटरल और स्केलन, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल की तीनों साइड्स इक्वल होती हैं, तो उसको मैं रेगुलर पॉलीगन बोल सकती हूँ, लेकिन आइसोसेलेस और स्केलन को नहीं बोल सकती। क्यों? क्योंकि उसकी सारी साइड्स इक्वल नहीं होती है मेरे पास, ठीक है। तो अब आपसे यहाँ पर कह रहा है नेम ऑफ द शेप, कुछ ट्रायंगल की या फिर कोई और पॉलीगन की शेप्स आपको दे रखी है, आपको ये बतानी है कि उसमें कितनी number of line of symmetry होगी। तो देखो एक आपको लिख के दे रखी है स्केलन की नो लाइन ऑफ सिमेट्री। क्यों? क्योंकि स्केलन ट्रायंगल ऐसा ट्रायंगल होता है जिसकी तीनों साइड्स अलग होती है, तो मैं अगर उसको डिवाइड, इसमें डिवाइड करने लग गई तो ये इक्वल नहीं आएगा, मतलब लेफ्ट हाफ और राइट हाफ एक जैसा नहीं होगा, नहीं होगा ना, तो इसलिए ये non line of symmetry. Isosceles, isosceles triangle वो ट्रायंगल होता है जिसकी दोनों साइड, दो साइड सेम होती है। तो देखो इन्होंने डिवाइड कर रखा है यहाँ पर, ये डिवाइड किया है ना, तो देखो ये वाली साइड और ये वाली साइड इक्वल है ना हमारे पास, तो इसलिए डिवाइड हो सकता है, तो इसमें वन लाइन ऑफ सिमेट्री है। अब वो बात कर रहे हैं रेगुलर पेंटागन की। पेंटागन क्या होता है? जो फाइव साइडेड फिगर से होता है। तो आप एक चीज हमेशा ध्यान रखिएगा, जितने भी रेगुलर पॉलीगन होते हैं उसमें जितनी साइड होती है ना उतनी ही उसमें लाइन ऑफ सिमेट्री होती है हमेशा, ठीक है। वही चीज यहाँ लिखी हुई भी है, each regular polygon has as many line of symmetry as its side, जितनी उसकी साइड होती है उतनी उसमें लाइन ऑफ सिमेट्री होती है। तो पेंटागन में पांच साइड होती है, तो लाइन ऑफ सिमेट्री कितनी होगी? तो फाइव, तो आप यहाँ लिख देना फाइव लाइन ऑफ सिमेट्री, ठीक है ना। इक्विलेटरल ट्रायंगल, ये वो ट्रायंगल होता है जिसकी तीनों साइड इक्वल होती है, तो इसमें फिर थ्री लाइन ऑफ सिमेट्री होंगी, ठीक है। स्क्वायर, स्क्वायर होता है जिसकी चारों साइड्स इक्वल होती है, तो इसमें फोर लाइन ऑफ सिमेट्री होंगी। अब अगर मैं आपसे बोलूं ऑक्टागन, ऑक्टागन में पांच सॉरी एट साइड होती है, तो उसमें कितनी लाइन ऑफ सिमेट्री होंगी? एट लाइन ऑफ सिमेट्री होंगी। तो रेगुलर पॉलीगन में जितनी साइड होती है उतनी ही लाइन ऑफ सिमेट्री होती है, और रेगुलर पॉलीगन वो होता है जिसकी सारी साइड्स इक्वल होती है, ठीक है। ये हमने पहले कर लिया था, line of symmetry can be horizontal as well as vertical, ठीक है ना। अब आते हैं हम अपने लास्ट टॉपिक पे, रिफ्लेक्शन एंड सिमेट्री। रिफ्लेक्शन मतलब the line of symmetry is also called mirror line because one of its is the mirror image of the other half. कह रहा है लाइन ऑफ सिमेट्री को हम मिरर लाइन भी बोल सकते हैं। ऐसा क्यों? अगर देखो आप अगर मिरर में मिरर के आगे खड़े होगे तो आपको अपनी फोटो दिखेगी ना, किसी और की तो नहीं दिखेगी, ठीक है ना। तो जो इमेज आपको मिरर में दिख रही है वही मिरर के बाहर इमेज है, सेम इमेज तो है दोनों, है नहीं है, तो आप उसको मिरर लाइन भी कह सकते हो। अब बात आती है यहाँ पर रिफ्लेक्शन की। तो अगर आप मिरर में कोई अल्फाबेट रख, एक अल्फाबेट आप करना ये ट्राई, आप उसे ना कॉपी पे लिखना, जैसे यहाँ पर ई लिखा हुआ है, और फिर उसको ना मिरर में देखना तो वो कुछ ऐसा दिखने वाला है। इसको बोलते हैं हम लाइन ऑफ रिफ्लेक्शन। उल्टा दिख रहा है ना ये, ठीक है। पर कुछ अल्फाबेट्स ऐसे होते हैं जिसको आप मिरर में देखोगे ना, कॉपी पे लिखने के बाद मिरर में देखोगे तो वो वही के वही दिखेंगे। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दूं, ए करके देखना आप, कॉपी में ए लिखना, बस ऐसे ही लिखना ए, और उसको फिर मिरर के आगे देखना तो आपको बिल्कुल सेम ऐसे ही दिखने वाला है मिरर में। टी लिख के देखना, सेम ऐसे ही दिखने वाला है। लेकिन अगर आप एन लिखोगे ऐसे तो ये उल्टा दिखेगा आपको मिरर में, सीधा नहीं दिखेगा ऐसे ही बिल्कुल, ठीक है। तो आप ट्राई जरूर करके देखना और मुझे बताना कि किसने कौन सा अल्फाबेट ट्राई किया है, ठीक है। चलिए क्वेश्चंस देखते हैं, बहुत छोटे छोटे से क्वेश्चंस हैं और बहुत आसान क्वेश्चंस हैं। कह रहा है which alphabet will remain same after reflection symmetry. कह रहा है कौन सा अल्फाबेट सेम रहेगा रिफ्लेक्शन सिमेट्री के बाद। चेक करना आपको किस किस में, R C N A T, ठीक है। तो मैं आपको आंसर यहाँ जरूर बता देती हूँ कि इसका आंसर टी है, लेकिन आप ये सारे अल्फाबेट एक एक बार कॉपी पे लिखना और आप मिरर के आगे चेक करना कि कौन सा अल्फाबेट इसमें आएगा जो सेम रहेगा, ठीक है। आर लिखने के बाद मिरर में चेक करना क्या वो सेम वही आर दिख रहा है जो आपने लिखा था या फिर उल्टा हो गया है। सेम सी चेक करना, एन चेक करना, ए, अच्छा ए भी है यहाँ पर तो ए भी आएगा, दोनों आएंगे, ठीक है। ए चेक करना और टी चेक करना, तो आपको यही दो अल्फाबेट ऐसे मिलेंगे जो बिल्कुल सेम आपको मिरर में दिख रहे होंगे, ये मतलब चेंज नहीं हुए होंगे बिल्कुल भी, ठीक है। ट्राई जरूर करना आप इसको। क्वेश्चन नंबर टू है आपके पास, draw a figure having an infinite number of line of symmetry. कह रहा है एक ऐसी फिगर बनाओ जिसमें infinite number of line of symmetry हो। इनफाइनाइट मतलब बहुत सारी जिनको आप गिन नहीं सकते हो। तो ऐसी कौन सी फिगर होगी? तो ऐसी सिर्फ एक ही फिगर है जिसका नाम है सर्कल। आप इसे प्रॉपरली बनाना सर्कल को कंपास से, ठीक है। आप इसमें कितनी भी लाइन ऑफ सिमेट्री बना सकते हो, इक्वल है दोनों हाफ, लेफ्ट हाफ और राइट हाफ, ऐसे बना लो। अभी भी ये इक्वल ही होंगे, आप ऐसे बना लो। आप इन सारी लाइंस को ना डॉटेड लाइन से बनाना है ऐसे, ठीक है, स्केल की हेल्प से। Line of symmetry dotted line से बनानी चाहिए, ठीक है। तो आप ऐसे कई सारी लाइंस इसके अंदर दिखा देना और इसके नीचे नाम जरूर लिख देना सर्कल, ठीक है। तो ये हमने फिगर भी ड्रॉ कर दी और उसका नाम भी लिख दिया और उसमें लाइन ऑफ सिमेट्री बना के भी दिखा दी हमने, ठीक है। चलिए आंसर नंबर थर्ड देखते हैं। क्या ना, how many line of symmetry do the following have. बताओ कितनी लाइन ऑफ सिमेट्री होंगी जो जो आपको ये पार्ट्स दे रखे हैं इसमें। ए पार्ट है पैरेललोग्राम। देखो पैरेललोग्राम ना कुछ ऐसा होता है, आपको सिर्फ लाइन ऑफ सिमेट्री के नंबर लिखने हैं, पर मैं आपको यहाँ पर एक एग्जांपल देके बता रहा हूँ। पैरेललोग्राम कुछ ऐसा होता है, तो जब हम इसे बीच में से अगर डिवाइड करेंगे ना तो ये कभी भी इक्वल नहीं होते हैं। इसकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं जिसकी वजह से ये इक्वल नहीं हो पा रहे। तो पैरेललोग्राम में जीरो लाइन ऑफ सिमेट्री होती है, तो हम यहाँ लिखेंगे जीरो लाइन ऑफ सिमेट्री।
ठीक है, सेकेंड पार्ट में आपसे वो कह रहा है अ रेगुलर हेक्सागन। हेक्सागन वो होता है जिसकी छह मतलब सिक्स साइड होती है। तो अभी हमने क्या था, रेगुलर पॉलीगन में जितनी साइड होती है उतनी लाइन ऑफ सिमेट्री होती है, किया था ना। हेक्सागन में सिक्स साइड होती है, तो इसमें कितनी लाइन ऑफ सिमेट्री होंगी, सिक्स लाइन ऑफ सिमेट्री। ठीक है ना। लास्ट रह गया है अल्फाबेट एक्स, ये तो आप करके भी देख सकते हो। एक्स अगर यहाँ लिखें तो इसके अंदर दो लाइन ऑफ सिमेट्री होती है, डॉटेड लाइन से आप इन्हें कट करना हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन ऑफ सिमेट्री को। ठीक है, तो लिख देते हैं यहाँ पर टू लाइन ऑफ सिमेट्री, आप करके भी दिखा सकते हो इसको ऐसे एक्स को। ठीक है, हेक्सागन की फिगर बना के भी आप कर सकते हो, सिक्स साइडेड फिगर बनाना उसमें सिक्स लाइंस ड्रॉ कर सकते हो। जैसे देखो इन्होंने ये बना रखा था पेंटागन, ये वाला था ना, ये वाला, ऐसा आप हेक्सागन सिक्स साइडेड फिगर वाला बना के ऐसे डॉटेड लाइन से दिखा सकते हो। ठीक है, दिखाना डॉटेड लाइन से ही जब भी आप लाइन ऑफ सिमेट्री दिखाओ। ठीक है, चाहे आप किसी भी फिगर में दिखाओ, मैं सर्कल के लिए भी बोलूँ सेकंड के लिए, आप इन्हें डॉटेड लाइन से दिखाना। ठीक है, यहाँ पर है शायद से, देखती हूँ मैं, अच्छा यहाँ पर नहीं है, ट्रायंगल बने हुए हैं, पर आप सर्कल में डॉटेड लाइन से दिखाना। सेम एक्स में दिखाना डॉटेड लाइन से। ठीक है, हेक्सागन की एक फिगर बनाना है, सिक्स साइडेड बना लेना ऐसे one two three four five six और सिक्स लाइन ऑफ सिमेट्रीज दिखा देना। ठीक है, पैरेललोग्राम में एक भी नहीं होती है तो आप बना के छोड़ देना और लिख देना जीरो लाइन ऑफ सिमेट्री या नो लाइन ऑफ सिमेट्री। इसमें ये भी लिख सकते हो आप नो लाइन ऑफ सिमेट्री, आपकी मर्जी है, आप कोई सा भी लिख सकते हो। ठीक है, और डाल देती हूँ मैं यहाँ पर और। ठीक है, तो इसी के साथ हमारी ये worksheet नंबर 21 कंप्लीट हो गई है। अब worksheet नंबर 22 जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.